Hello students, welcome to my YouTube channel Home Education. आज मैं आप विस्तास बुक के lesson number one the third level का पहला लेसन शुरू करता हूँ। क्लास 12th का है, CBSE BOARD। आइए इसे एक्सप्लेन करते हैं और इसे बहुत ध्यान से सुनिए और इसे सुनते हुए मेरे चैनल Home Education को सब्सक्राइब कर लें। The presidents of the New York Central and the New York New Haven and Hartford Railroads will swear on a stack of timetable that there are only two. New York New York केंद्र के और न्यूयॉर्क नई बंदरगाह के और हार्टफोर्ड रेल रोड्स के अध्यक्ष समय सारणी के ढेरी के ऊपर ये शपथ लेंगे कि सिर्फ दो स्तर हैं या सिर्फ दो प्लेटफार्म हैं। यहाँ पर बात हो रही है ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन के सिर्फ दो प्लेटफार्म हैं। But I say there are three. लेकिन राइटर कहता है, JACK FINNEY कहता है कि नहीं, दो नहीं तीन प्लेटफार्म है। मतलब न्यूयॉर्क के ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन के तीन प्लेटफार्म हैं, ऐसा राइटर बोलता है। जबकि वहाँ के प्रेसिडेंट क्या बोलते हैं, वहाँ पर सिर्फ दो प्लेटफार्म हैं, दो लेवल हैं। Because I have been on the third level of the Grand Central Station, writer बोलता है क्योंकि मैं ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन के तीसरे लेवल पर रहा हूँ, तीसरे प्लेटफार्म पर गया हूँ। Yes I have taken the obvious step, हाँ मैंने स्पष्ट कदम बढ़ाए हैं। I talked to a psychiatrist friend of mine among others. कई लोगों में मैंने अपने एक मनोचिकित्सक डॉक्टर से बात किया। राइटर कहता है कि मेरे कई मित्र हैं, उनमें एक मनोचिकित्सक है, मैंने उससे बात किया। I told him about the third level at Grand Central Station. मैंने अपने मनोचिकित्सक से ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन के तीसरे लेवल, तीसरे स्तर के बारे में बात किया, तीसरे प्लेटफॉर्म के बारे में बात किया। And he said, said it was a waking dream wish fulfilment. और मेरे उस डॉक्टर ने कहा कि यह एक वेकिंग ड्रीम है, जागता हुआ स्वप्न है, जागृत स्वप्न है या विश फुलफिलमेंट है, इच्छाओं की पूर्ति है। He said I was unhappy. उसने कहा कि मैं दुखी हूँ। That made my wife kind of mad. That made my wife kind of mad. इन बातों ने मेरी पत्नी को पागल बना दिया, एक प्रकार का पागल बना दिया। But he explain that he mean the modern world is full of insecurity, fear, war, worry and all the rest of it. लेकिन डॉक्टर साहब ने मुझे एक्सप्लेन करके बताया कि उनका कहने का मतलब है कि आधुनिक संसार असुरक्षा, भय, युद्ध, चिंता, डर और शेष बातों से भरा हुआ है। And that I just want to escape, और इसीलिए मैं इस दुनिया से पलायन करना चाहता हूँ या मैं भागना चाहता हूँ, दुनिया की वास्तविकता वास्तविकता से पलायन करना चाहता हूँ। ऐसा डॉक्टर साहब ने JACK FINNEY से कहा, राइटर से कहा। वेल, ठीक है, who doesn't, कौन भागना नहीं चाहता, कौन पलायन नहीं करना चाहता। एवरीबडी, सभी लोग ऐसा करना चाहते हैं। I know wants to escape, मैं जानता हूँ कि मैं पलायन करना चाहता हूँ। But they don't wander down into any third level at Grand Central Station. तो राइटर कहता है कि अगर मैं पलायन करना चाहता हूँ या और लोग भी पलायन करना चाहते हैं दुनिया की हकीकत से, तो लेकिन वो ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन के तीसरे लेवल में तो नहीं जाते, ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन के तीसरे प्लेटफॉर्म पर तो नहीं घूमते जैसे कि मैं घूम रहा हूँ, राइटर का दावा है। फिर आगे क्या होता है? But that is the reason he said and my friends all agreed. लेकिन यही कारण है, उसने कहा, और मेरे सारे मित्र सहमत हुए। Everything point points to it they claimed. सारी चीज़ें पॉइंट टू पॉइंट थीं, सटीक थीं, उन लोगों ने दावा किया। My stamp collecting for example, जैसे कि मेरा एक टिकट संग्रह की आदत है जो ये दावा करती है कि मैं पलायनवादी हूँ। For example that is a temporary refuge from reality. उदाहरण के लिए ये आदत वास्तविकता से भागने वाली आदत है। वेल मे बी, बहरहाल हो सकता है। But my grandfather didn't need any refuge from reality. लेकिन राइटर कहता है कि मेरे दादाजी को तो वास्तविकता से पलायन नहीं करना था। Things were pretty nice and peaceful in his day. उनके ज़माने में चीज़ें बहुत सुंदर हुआ करती थीं, शांतिपूर्ण हुआ करती थीं, तो फिर वो क्यों टिकट कलेक्टिंग करते थे, फिर वो क्यों ऐसा करते थे। फ्रॉम ऑल I hear, जहाँ तक मैं सुनता हूँ, and he started my collection, और उन्होंने मेरा संग्रह शुरू किया। It's it is a nice collection, two blocks of four of particularly every U S issue, first day covers and so on.
फिर राइटर कहता है यह एक अच्छा संग्रह भी है, व्यवहारिक रूप से हर एक यूएस इशू के चार ब्लॉक पहले दिन के कवर वगैरह को संग्रह करना। फिर क्या होता है, President Roosevelt collected stamps too you know. फिर राइटर कहता है कि राष्ट्रपति रूजवेल्ट भी टिकट कलेक्टिंग का काम करते थे, जैसा कि आप जानते हो। Anyway anyway here is what happened at Grand Central. बहरहाल मैं आपको ये बताता हूँ कि ग्रैंड सेंट्रल पर कौन सी घटना घटी या क्या बात हुई, ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन पर क्या घटना घटी, क्या बात हुई। One night last summer I worked late at office. एक रात की बात है पिछले गर्मी में मैं अपने ऑफिस से अपने ऑफिस से का, अपने ऑफिस में काम करता रहा और लेट लौटा। I was in a hurry to get up town to my apartment. मैं अपने घर आने की जल्दी में था। So I decided to take the subway from Grand Central. इसलिए मैंने ग्रैंड सेंट्रल की सुरंग वाला रास्ता पकड़ने का फैसला किया। Because it's faster than the bus, क्योंकि ये रास्ता जो है बस से जल्दी पहुंचा देता है। फिर क्या होता है आगे सुनिए। Now I don't know why this should have happened to me. लेकिन अब मैं नहीं जानता हूँ कि ये घटना मेरे साथ क्यों घटी। I am just an ordinary guy named Charlie, thirty one years old. मैं तो एक साधारण सा आदमी हूँ, मेरा नाम चार्ली है, इकतीस साल का हूँ। And I was wearing a tan gabardine suit and a straw hat with a fancy band. और मैंने एक चमड़े का सूट पहन रखा है और एक तिनका से बना हुआ हैट पहन रखा है जिसमें बहुत ही फैंसी सा बंधन बंधा हुआ है। I passed a dozen men who looked just like me. मैं ऐसे दर्जनों आदमी को जानता हूँ जो बिल्कुल मेरे जैसे ही दिखते हैं या मेरे जैसे हाव भाव वाले हैं। And I was not trying to escape from anything. और मैं किसी चीज़ से भागने की कोशिश नहीं कर रहा हूँ। I just wanted to get home to Louisa my wife. मैं तो जल्द से जल्द अपने घर जाना चाहता हूँ अपनी पत्नी लुइजा के पास। <clears throat> I turned into Grand Central from Vanderbilt Avenue. मैं वैंडरबिल्ट एवेन्यू से ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन की तरफ गया। And went down the step to the first level. और मैं पहले प्लेटफॉर्म या पहले स्तर की सीढ़ियों पर सीढ़ियों से नीचे उतरा।
Where you take trains like the twenty century, जहाँ पर आप बीसवीं शताब्दी जैसी ट्रेन पकड़ सकते हैं। Then I walk down another flight to the second level, और फिर मैं जो है नीचे की तरफ आता हुआ दूसरे लेवल की सीढ़ियों को पकड़ा। Where the suburban trains leave from, जहाँ से उपनगरी, जहाँ से ट्रेनें उपनगर जाती हैं। Ducked into an arched doorway heading for the subway, एक एक सुरंग जैसा घुमावदार छोटा सा द्वार बना हुआ था, उसी में झुक करके राइटर अंदर चला गया एंड गॉट लॉस्ट, और उसी में खो गया, उसी सुरंग वाले रास्ते में खो गया। That is easy to do, ऐसा करना सरल है। I have been in and out of Grand Central hundreds of time. Writer कहता है कि मैं ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन जो है वहाँ पर कई बार इन और आउट हुआ हूँ, मतलब अंदर बाहर हुआ हूँ। But I am always bumping into new doorway and stairs and corridors, लेकिन मैं हमेशा ही नए नए दरवाजे, सीढ़ियाँ और गलियारे पाता रहा हूँ। Once I got into a tunnel about a mile long and came out in the lobby of the Roosevelt Hotel. एक बार तो मैं एक एक मील लंबी सुरंग में चला गया और फिर वहाँ से मैं रूजवेल होटल के लॉबी में निकला। अनदर टाइम, एक एक और बार, I came up in the office building on forty six street three blocks away. एक और बार मैं लगभग तीन मील दूर एक फोर्टी सिक्स स्ट्रीट पर बने हुए एक ऑफिस बिल्डिंग पर निकल गया। यानी ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन से एक बार वो रूजवेल होटल के लॉबी में निकल गए और एक बार ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन से लगभग तीन मील दूर फोर्टी सिक्स स्ट्रीट एक बिल्डिंग है, उस उसके ऑफिस में निकल गए। तो राइटर ये कहता है कि ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन का रास्ता कहाँ कहाँ जा रहा है। Sometimes I think Grand Central is growing like a tree, pushing out new corridors and staircases like roots. Writer कहता है कभी कभी मैं सोचता हूँ कि जो ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन है न्यूयॉर्क का, ये किसी पेड़ की तरह उग रहा है, नए नए गलियारे निकाल रहा है, नए नई सीढ़ियाँ निकाल रहा है और बिल्कुल जड़ों की तरह। तो स्टूडेंट्स, ये मैंने आपको पहला पार्ट्स the third level का मैंने पहला पार्ट्स आपको दे दिया और उसके बाद सीरियल वाइज आपको दूसरा पार्ट मिलेगा। और इसमें कुछ बातें हैं, जैसे इन बातों को आपको हमेशा याद रखना है कि राइटर जो है पलायनवादी है, एस्केपिस्ट है, ये बात सत्य है। और राइटर जो है जीवन के संघर्ष, कठिनाई और युद्ध के भयानक परिणामों और जीवन की दरिद्रता, परेशानी, इन चीज़ों से बचने के लिए वो पलायन करता रहता है। इसीलिए वो ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन के तीसरे प्लेटफॉर्म पर पहुँच गया, थर्ड लेवल पे पहुँच गया, जबकि ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन का तीसरा प्लेटफॉर्म है ही नहीं। और फिर एक बात और ध्यान दीजिए, जो राइटर का साइकेट्रिस्ट फ्रेंड है, मनोचिकित्सक फ्रेंड है, जिसका नाम सैम है, मैं आपको अभी से ही बता दे रहा हूँ, हकीकत में वो भी एक काल्पनिक डॉक्टर है। राइटर ने उसे भी अपनी कल्पना से ग्रो किया है और उससे बात करता है, उससे सलाह मशवरा करता है। एक्चुअल में ऐसा कोई डॉक्टर भी नहीं है, ठीक है, ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन भी नहीं है। इन बातों को आपको ध्यान रखना है। अब इसके बाद दूसरा पार्ट आपको मिलेगा। Okay, thank you.